नमस्कार, आप देख रहे हैं ज्ञानशाला NEWS UPDATE. एक नजर आज की सुर्खियों पर। Niti Aayog ने जारी की एसडीजी भारत सूचकांक, keral शीर्ष स्थान पर काबिज। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दी मॉडल किराएदारी अधिनियम को मंजूरी। इस अधिनियम का मकसद है किराएदारों एवं मकान मालिकों के हितों में संतुलन लाना। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश अरुण कुमार मिश्रा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग NHRC के नए अध्यक्ष नियुक्त। Lithuania चीन की अगुवाई वाले ईस्टर्न यूरोपीय ब्लॉक 17+1 से हुआ अलग, अमेरिकी दबाव से किया इनकार। अब खबरें विस्तार से। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में प्रचलन के लिए मॉडल किराएदारी अधिनियम को मंजूरी दे दी है। मॉडल कानून एक आदर्श कानून होता है जिसके अनुसार राज्यों को अपने कानून बनाने होते हैं। यह मॉडल कानून राज्यों के लिए बाध्यकारी नहीं है, लेकिन केंद्र की राज्यों से अपेक्षा है कि वे मॉडल कानून के अनुरूप नए किराएदारी कानून बना लें या फिर अपने मौजूदा किराएदारी कानूनों में संशोधन कर लें। इस अधिनियम का मकसद किराएदारों एवं मकान मालिकों के हितों में संतुलन लाना, इस क्षेत्र का औपचारीकरण करना है। मॉडल कानून के अनुसार शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में बिना लिखित समझौते के संपत्ति को किराए पर देना अवैध है। मॉडल अधिनियम किराए को विनियमित करने के लिए प्रत्येक जिले में किराया प्राधिकरण स्थापित करने का प्रावधान करती है। किराया प्राधिकरण मकान मालिकों और किराएदारों के हितों की रक्षा करेगा। यह मकान मालिक तथा किराएदार के बीच विवादों का समाधान भी करेगा। अधिनियम सिक्योरिटी राशि पर कैप लगाता है। मॉडल अधिनियम के अनुसार मकान मालिक मनमाना सिक्योरिटी राशि नहीं ले सकते। आवासीय परिसर के मामले में ये अधिकतम दो महीने का और गैर आवासीय परिसर जैसे दुकान आदि के मामले में अधिकतम छह महीने के किराए के बराबर सिक्योरिटी राशि ली जा सकती है। अनुबंध में उल्लिखित नियमों और शर्तों के अनुसार किराए को संशोधित किया जा सकता है। यदि ऐसा कोई समझौता नहीं है तो मकान मालिक किराएदार को संशोधित किराए की देय तिथि से तीन महीने पहले लिखित में नोटिस देगा। यदि किराएदार किराएदारी की अवधि की समाप्ति या किराएदारी की समाप्ति पर परिसर खाली करने में विफल रहता है तो मकान मालिक अगले दो महीने के लिए मासिक किराए को दोगुना और उसके बाद चार गुना करने का पूरा हकदार है। मकान मालिक या संपत्ति प्रबंधक कुछ शर्तों के तहत किराए के परिसर में प्रवेश कर सकते हैं, जैसे उसे प्रवेश के समय से कम से कम 24 घंटे पहले किराएदार को लिखित रूप में या इलेक्ट्रॉनिक मोड के माध्यम से नोटिस देने की आवश्यकता होगी। Niti Aayog ने एसडीजी भारत सूचकांक 2020-21 की रिपोर्ट जारी कर दी है। इस वर्ष एसडीजी भारत सूचकांक का तीसरा संस्करण जारी किया गया। एसडीजी सूचकांक सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय मापदंडों पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की प्रगति का मूल्यांकन करता है। इसके तहत राज्यों अथवा केंद्र शासित प्रदेश को शून्य से सौ के बीच अंक प्रदान किए जाते हैं। सौ अंक का मतलब हुआ कि 2030 के लिए निर्धारित सतत विकास लक्ष्यों को राज्य ने प्राप्त कर लिया है। वहीं स्कोर जितना कम होगा, राज्य सतत विकास लक्ष्य से उतना ही दूर है। इस वर्ष रिपोर्ट में 75 अंकों के साथ शीर्ष स्थान पर केरल रहा। केरल के बाद हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु का स्थान रहा। दोनों को चौहत्तर अंक प्राप्त हुए। इस साल के एसडीजी भारत सूचकांक में बावन अंकों के साथ बिहार सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य है। इसके बाद झारखंड और असम का स्थान है। रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2020 में भारत में स्वच्छ ऊर्जा, शहरी विकास और स्वास्थ्य से संबंधित सतत विकास लक्ष्यों में पर्याप्त सुधार हुआ है, लेकिन उद्योग, नवाचार, आधारभूत ढांचा और आर्थिक विकास से संबंधित सतत विकास लक्ष्यों में गिरावट देखने को मिली है। विश्व स्वास्थ्य सभा के चौहत्तरवें सत्र में संयुक्त अरब अमीरात ने 30 जनवरी को विश्व उपेक्षित उष्ण कटिबंधीय रोग दिवस घोषित करने के लिए प्रस्ताव प्रस्तुत किया। इस प्रस्ताव को सदस्यों ने सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया है। विश्व उपेक्षित उष्ण कटिबंधीय रोग दिवस के लिए 30 जनवरी का दिन इसलिए चुना गया क्योंकि इसी दिन वर्ष 2012 में उपेक्षित उष्ण कटिबंधीय रोगों पर लंदन घोषणा लागू की गई थी। पिछले वर्ष 30 जनवरी को ही अनौपचारिक रूप से पहला विश्व उपेक्षित उष्ण कटिबंधीय रोग दिवस मनाया गया था। इस प्रस्ताव के बाद अब इसे औपचारिक मान्यता भी मिल गई है। विश्व उपेक्षित उष्ण कटिबंधीय रोग उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में जहां लोगों के पास स्वच्छ पानी या मानव अपशिष्ट के निपटान के सुरक्षित तरीकों तक पहुंच नहीं है, सामान्य घटना है। गरीबी से संबंधित होने के कारण आमतौर पर कैंसर, एचआईवी एड्स और मलेरिया जैसी बीमारियों की तुलना में विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोगों के अनुसंधान और उपचार के लिए बहुत कम धन खर्च किया जाता है। खाज खुजली, याज, ट्रेकोमा, कालाजार, चागास आदि उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोगों यानी कि NTDs के कुछ उदाहरण हैं। रक्षा मंत्रालय ने स्वदेशीकरण को बढ़ावा देने के लिए 108 वस्तुओं की दूसरी नकारात्मक आयात सूची यानी कि Negative import list जारी की है। इसका मतलब हुआ कि अब इन वस्तुओं का आयात नहीं किया जाएगा, बल्कि इसकी खरीद स्वदेशी स्रोतों से ही की जाएगी। अब इस नई सूची में शामिल कुल वस्तुओं की संख्या 209 हो गई है। बताते चलें कि अब नकारात्मक आयात सूची का नाम परिवर्तित कर सकारात्मक स्वदेशीकरण सूची कर दिया गया। इससे स्वदेशी रक्षा उद्योग को बढ़ावा मिलेगा तथा रक्षा क्षेत्र में आयातित वस्तुओं पर निर्भरता कम होगी। बताते चलें कि Stockholm International Peace Research Institute के अनुसार भारत ने 2014 और 2019 के बीच 16.75 बिलियन अमेरिकी डॉलर की रक्षा संबंधी वस्तुओं का आयात किया था और इस अवधि के लिए विश्व में दूसरा सबसे बड़ा आयातक देश था।
वरिष्ठ नागरिक जो अकेले रहते हैं, उनके लिए सुरक्षा और स्वास्थ्य संबंधी आपातकालीन स्थिति की संभावना अधिक होती है। इसी को ध्यान में रखते हुए केरल सरकार ने वर्ष 2018 में Bell of Faith योजना शुरू की। इस योजना के तहत बुजुर्ग नागरिक जो अकेले रहते हैं के घरों में वायरलेस अलार्म लगाया गया है, जिससे आपातकालीन स्थिति में वो अपने पड़ोसियों को मदद के लिए बुला सकें। वर्ष 2018 में इसे केवल शहरी इलाकों में शुरू किया गया था। अब इस योजना को गांव में भी लागू किया गया है। Lithuania ने चीन की अगुवाई वाले ईस्टर्न यूरोपीय ब्लॉक 17 प्लस वन को छोड़ दिया है। इस ब्लॉक को सीईईसी कहा जाता है। Lithuania के अनुसार यह 17 प्लस वन प्रारूप एक विभाजनकारी मंच में परिवर्तित हो चुका है, इसलिए इससे अलग हो जाना ही उचित है। Lithuania ने इस बात से भी इनकार किया कि उसने यह फैसला अमेरिकी दबाव के कारण लिया। मध्य एवं पूर्वी यूरोप के सदस्य देशों तथा बीजिंग के मध्य व्यापार और निवेश बढ़ाने के उद्देश्य से चीन ने वर्ष 2012 में cooperation between China and Central and Eastern Europe countries नामक ग्रुप बनाया था। इसे ही सीईसी या फिर 17 प्लस वन ब्लॉक कहा जाता है। चीन के अलावा इस ग्रुप में अल्बानिया, बोस्निया एवं हर्जेगोविना, बुल्गारिया, क्रोएशिया, चेक गणराज्य, Estonia, Greece, Hungary, Latvia, Slovakia, Slovenia, Montenegro, Poland, Romania, Serbia और नॉर्थ मैसिडोनिया शामिल हैं। Lithuania एवं चीन के संबंध खराब होने के कई कारण हैं। वर्ष 2019 में Lithuania के विदेश विभाग की एक रिपोर्ट में कहा गया था कि चीन इस संगठन के जरिए पूर्वी यूरोपीय देशों में जासूसी कर रहा है। यूरोप के कई देश चीन में उइगर मुस्लिमों की खराब हालात और उन्हें टॉर्चर किए जाने का सवाल उठाते रहे हैं। चीन के इस रवैये के खिलाफ Lithuania भी आवाज उठा चुका है। पिछले साल Lithuania सरकार ने ताइवान के साथ ट्रेड रिलेशंस बढ़ाने का फैसला किया था। चीन ने इसका विरोध किया था क्योंकि चीन ताइवान को अपना हिस्सा मानता है। चीन ने कुछ यूरोपीय राजनेताओं और शिक्षाविदों के खिलाफ देश में प्रवेश करने संबंधी तथा अन्य प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है, जिसका प्रभाव चीन और यूरोपीय संघ के देशों पर पड़ा है। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश अरुण कुमार मिश्रा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग NHRC के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष की नियुक्ति एक छह सदस्यीय चयन समिति करती है, जिसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। गृह मंत्री, राज्यसभा के उपसभापति, लोकसभा अध्यक्ष और संसद के दोनों सदन के विपक्ष के नेता चयन समिति के अन्य सदस्य होते हैं। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के तहत वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया था। आयोग में अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं, जिनका कार्यकाल पांच वर्ष या सत्तर वर्ष की उम्र पूरी होने तक होता है।
भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान IIT ropar ने अत्याधुनिक internet of things device AmbiTag का विकास किया है, जो खराब होने वाले उत्पादों, टीकों, स्पर्म और यहां तक कि शरीर के अंगों व रक्त के संचार के दौरान उनके आसपास का रियल टाइम तापमान दर्ज करता है। एक बार चार्ज हो जाने के बाद ये डिवाइस 90 दिनों तक माइनस फोर्टी से 80 डिग्री सेंटीग्रेड तक के वातावरण में निरंतर तापमान दर्ज करता रहता है। वर्तमान में बाजार में उपलब्ध इस तरह की डिवाइस सिर्फ 30 से 60 दिनों तक की अवधि के लिए तापमान दर्ज करती है। उत्पाद के खराब होने और उसके तापमान के परिवर्तन में गहरा संबंध है। एक निश्चित तापमान को बनाए रखकर हम किसी विशेष वस्तु को लंबे समय तक खराब होने से बचा सकते हैं। यहीं पर AmbiTag की उपयोगिता है। कोल्ड चेन प्रबंधन में यह तापमान निगरानी डिवाइस बहुत उपयोगी है। मध्य प्रदेश की सरकार ने अंकुर नाम की योजना शुरू की है, जिसके तहत नागरिकों को मानसून के दौरान पेड़ लगाने के लिए सम्मानित किया जाएगा। प्रतिभागियों को पौधा लगाते समय एक तस्वीर अपलोड करनी होगी और फिर 30 दिनों तक पौधे की देखभाल करने के बाद दूसरी तस्वीर अपलोड करनी होगी। उसके बाद प्रत्येक जिले से विजेताओं का चयन सत्यापन के बाद किया जाएगा। सत्यापन के बाद इस पहल में भाग लेने वाले नागरिकों को कार्यक्रम में जन भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए प्राणवायु पुरस्कार दिया जाएगा। भारतीय किसान उर्वरक सहकारी लिमिटेड यानी कि IFFCO ने विश्व का पहला नैनो यूरिया उर्वरक तैयार किया है। स्वदेशी रूप से विकसित नैनो यूरिया तरल स्वरूप में है, इसलिए इसे नैनो लिक्विड यूरिया उर्वरक कहा जा रहा है। यह पारंपरिक यूरिया की तुलना में सस्ता और अधिक प्रभावी है। नैनो यूरिया पारंपरिक यूरिया की आवश्यकता को न्यूनतम 50% तक कम कर सकता है। पौधों को नाइट्रोजन पहुंचाने में परंपरागत यूरिया की प्रभावशीलता जहां 30 से 40 फीसदी है, वहीं नैनो लिक्विड यूरिया की प्रभावशीलता 80 फीसदी से भी अधिक है। इन्हीं खबरों के साथ आज की अपडेट समाप्त होती है। नमस्कार।